Hello Mathematical Methods या आपले दूसरे चाप्टर से आचा हे चाहता सेशन आणि आचा सेशन मद आपन भगना रहोत Law of Parallelogram of Vectors तर स्टेट्मेंट भगा काहे है law of Parallelogram से इफ टू एक्टर्स आप सेम टाइप नेमीजे सापन मन्तो तसेश इफ टू एक्टर्स आप सेम टाइप ओरिजिनेटिंग फ्रॉम दे सेम पॉइंट ओके एकास पॉइंट कडूं ते दोनी वेक्टर स्टाट जाले पाईशे अपन ट्राइंगल लाओ मदे काई बगद होतो तर एक वेक्टर जित एंड जला एती तुने दूसरा वेक्टर स्टाट होतो तर काया इथे मटले उन्धा एक दा निडाइगा इफ टू एक्टर्स आप सेम टाइप ओरिजिनेटिंग फ्रॉम दे सेम पॉइंट और ब्रैके वेक्टर इस गिवन इन माग्निटूड और डिरेक्शन बाइद डाइगोनल आप दे पैललल अग्राम स्टाटिंग प्रॉम दे सेम पॉइंट मंजे इथे नियासा मटले कि जर तुम्हें दोन वेक्टर कंसिडर करता है कि जर एक पॉइंट करून स्टाट होता है असी दर क तुमि तो कसा दाखोनार तुम्ही तर तुमी daw दोन सार्ड है त्यासा विचार गिवन तुमी पैरललो ग्राम complete केवला है आणि त्यासा जो कही डाइगोनल यहील जो त्या जो चेम पॉइंट पॉइंट स्टाट होहील आसा जो वेक्टर है तो तुम्हाला का है दिईल। त तर शुरुवातिल आपन काय कोरिया है कि ही जी दोन वेक्टर का है तो गरे जी काय सांगीत लाई जी सेम पॉइंट पॉइंट स्टार्ट होदा वगरे तर ही जी सिचुएशन है ही थोड़ी शी पिक्चर चा फॉर्म मदे घिविया आणि जने कुरून मग हे जी काय आपन ली ओ आणि एचि नाव तेला पंडिले आणि समझा आपन यह पॉरिष्थिति मदे तो जुझू वेक्टर है तेला पंड पी बार समटले ओ ए मज़े पी बार आयास आपन मटले आणि समझा त्याला जूडुन आपन एक दुसरा वेक्टर गेतला कान आप ताला सांगीत लेकि त्या वेक्टर ला आपन नाव देतो है क्यू बार ठीक है तो अशाप पद्धतिने अपन हे दोन वेक्टर गेतले आणि त्या दोगान मदला जो एंगल आहे हाज तुम्हाला दीस्तो है मज़े पी बार आणि क्यू बार मदला त्याला आपन एक नाव देवुन डगे जो सब्सक्राइब जो लिए दे पहलें दलिऊन गी विया तो इन फिगर ओए बार इसे एकल दू पीबार बर अपन अत्तर जो लिले दे ओवए बार इसे एकल पीबार है आपले केस मदे अनि ओभी बार मंजी क्या है तर क्यू बार है तो इत रिप्रेजेंट्स टू एक्टर स originating from the point O inclined to each other at an angle theta so या दोगान मतला जो angle है तो कि ते थीटा है अशा आपन मतलन आणी जो मतलन होता कि जर हे जो दोन है vectors just starting from same point still आणी जर आपन parallelogram complete के ला तर तर त्याशा diagonal आपले लाग काई दे तो त्याशा त्या दोन the parallelogram then according to this law the diagonal OC bar is equal to R bar represents the resultant vector so आप लेलते हैं सदी काई गार लागेल तो पहला diagonal complete करूँन गयावा लागेल so diagonal जो है तो आपन complete करूँन गिविया दोनी vectors जोड़ून गिविया अशा पद्धा दिने मिहा parallelogram complete करूँन गेतलाए बगा आणि आपन काई करतो है तर यह पॉइंट ला सी है नाव दिले बगा है ठीके आणि यह नंतर अपतल काई करता है यहील तर हीजी दोन रेशा है किवा जे दोन वेक्टर से त्याननामी नावद युँँट अगलेत पी बार आणी क्यूबार है असका केलाए बगा तर अपन क्यूबार अश्नरे आणि हा पी बार है मुणुँधा पीबार अश्नरे हे पहलें दलक्षाद गया अणि यह नंतर आपन काई कोई गोरिया आथा हापला पैल आणि तो काई डाइगोनल आया समटले बगा तो ओसी बार इस इक्वल डू आर बार रिप्रेजेंट रिजल्टन्ट वेक्टर तो त्याला आपन नाव देतो है आर बार ठीके तो आश्नरे पध्यतिने हे जे काई त्यानी दिलो होतो त्या आपन रिप्रेजेंट केला अश त्यार या दोगान पसुण बन लेला जो प्यारलोलो गुराम आये त्याचा डाइगोनल जो त्याच सेम पॉंट पसुण स्टाड ओतो जितुन हे दोन वेक्टर घरजाले तो तिथुन देखतो अशा काम अटले कांटे जी डिरेक्शन करदी त्यार्टे स्टींग पॉंट मग यह वेक्टर चा फॉर्म मदेत तेचे मैगनिटूड किती हैं प्रत्यक वेल आपन काय कराना रहोत कि दोन वेक्टर देले तते जोड़ून घेना रहोत मग तेचा पैरलोलग्राम करना रहोत आणि लांबी रूंदी मोजणा रहोत असा कही कराना नहीं लक्षाद गिया सो एक mathematical equation अपलेला तायर कराव लागेल आता याचा तुम्हाला फक्त मैगनिटूड मेल आणि डिरेक्शन सुदा अपलेला मग घेवी लागेल बरो रहोत रहोत तर वेगला एक एंगल आपलेला चेक कराव लागेल मज़े समझा आपलेला हाई एक एंगल समझा में आला कि जो रिजल्टन्ट आणि कुटलाई एक वेक्टर है जातले आएंगल में आला इतलाएक एंगल में आला तर आपन काय गरू शकतो तर ही रहिशा एक्जेक्ली कुट्यास ने रहे तिया आपन सांगू शकतो आता इते तुम्हाला पैदलालोल गरम कंप्लीट के लाए तुम् होजने जी गरच पुड़त नहीं है बगां ओके तुम्हाँ थीटा घेत लाए बरवर हाँ थीटा चा एंगल में आला पकता दोन वेक्टर मदला अपन रिजल्टन्ट हाँ इथून इथे किती एंगल है हाँ काय तुम्हाला मुस्ताहित नहीं है बरवर ना तो आपनला कार आणि डिरेक्शन सादी चा फॉर्मिला का असेल यह चा वर्ति आपन डिसकेशन करना रहाँ तर शुरूवातिला आपन काय को रिया तर ही जी डाग्राम है ही डाग्राम तुमचे कड़े कंट्यूनियेशन मदे नेतान आपन एक एडजस्मेंट जी का रहे लागना रहे ती तर बगा ही डाग्राम है जी अपता अपले समूर हो थी आता अपलेला जर मैगनिटूड उजर काड़ाई चैसे लिया रिजल्टन ची तर आपन एक कंस्ट्रक्शन काय करतो ही बगा तेचा वर्त एक लक्षडा का बगा काय लिले तु फाइंड दा मैगनिटूड आफ आर अपरपेंडिकंटूलर फ्रम सी आण ओए ब्रकेट मद एले एक्स्टेंडड़ एट डी को तुमाला काय करायासे तर सी या पोइंट पासूल एक परपेंडिकूलर ड्रॉप कराया से खाली उच्छेंशेंवा बगा थूड तुम्हीं द्रॉप परपेंडिकूलर असली ला बरो रहे तो ओ यह कुटे आपला हाँ त्या चवर काड़ता एंडर नहीं तो ब्राकेट मदे लिले भगा एकस्टेंडड तो एकस्टेंडड ओ यह है तो आपलाल थोड़ासा एकस्टेंड कराईशा है आणि आपलाल थो एकस्टेंड करूंगी विया ओके तो एकस्टेंड केलावर काई हुएल तर आपलाला हाँ जो वेक्टर होता आपला वह तो वाड़ावला इध्याता जो आरो है ना तो तुम्ही या डागराम मदे इते आपन ठ्वलाया साथ ओके तुम्हाल दे कालेंड़ासाटी या आपन हाँ एकस्टेंड करतो है लक्साथ है ओके अपलाला काय कर रहुए तर ड या पॉइंट वर्थी परपेंड़ुलर टाकाय से चिया पॉइंट परसुए तो पहले अपन काय कर यह पॉइंट ला नाव देऊंट रून टाक विए अपलाल जी पाही सी दे दी नाव इथे अश्या प्रकार्च आज वीजी के खून है अपले लामाई एक ही ही 90 डिग्री जा जो एंगल असतो तेज खून है सो इट इस राइट अंगल ट्रेंगल आता दोन राइट अंगल ट्रेंगल जाले बागा उटला कुटला तर इत्थे हाँ एक छोटा तैयार होता तो इत्थे पां 90 डिग्री जाये मंज़े ACD समनों शक्तर के ADC काही मणा आणे हां OCD क्यों ODC यह दोन जा आपन OCD आणी ACD समझासे दोन मंगले तर अच्छा बद्दे दीचे आप लगडे दोन राइट अंगल ट्रेंगल ट्रेंगल तैयार होता ठीके तर मग जन्दरल केस मदे आत्ता पर्यांची थेरी अशिया है उपे तुन उठल आणे आपलाल कोणी विचार लगा कि भावा पायता गुरस थेरम स्टेट्मेंट काहा है तर आत्ता पर्यांत जेवड़के आपन शिकलो है ना मैतामाडिक्स मदा मना क्यों आल्जेब्रा मदे तो त्याच्या मदला आपलाल सगयात पहिला थेरम हाज येता शेल बिरोल ना जो कदीज आपन विसरू शकतने त्याच्या जे एक्स्प्लेनेशन आते पहिलांदल ले उनगे दोन आपले गड़े एक्चुली राइट आपलाल कले तो आपन पहलांद जो ओडिसी जो ट्रेंगल आये तरच्या बद्दल बूलुया आणखी नेक गोश्ट आपने एजमादे एल करूं तुर्तास करन जी आपलाला पूड़े लागना रहे जावड मीम तुम्हाल मगाश मदले की डिरेक्शन जे आपलाला तुम्हाला तेचावरुण काय डिरेक्शन खळेल तो जो एंगल है आपलाला कैल्कुलेट करता आला तो आपलाला काय दियल तर या रोची जी के डिरेक्शन आपेसिकली ती दियल मज़े तरहा तरी आउने रिजल्ट एन्ट वेक्टर मदला तरी एंगल क्यूवा हा वेक् ग्यामाओ जो एंगल आ वर्चा एला बिट्टा मतले और जो एंगल एम ले तेला मीछ ना ओदीले ग्यामा ओके उस्तगा मदे पुंड ग्यामा घेतले छरीदैर मुड़ुद मी इथे ग्यामा लीले कर्मन जे यथे आपना अलपा गेतों इत्व axle गेतों इत्व े देनी ग्यामा मचले पुस्ताक सेु सॉल inclined to तुम्हाल वाट लेकिए हाँ आपन अलफा करूं गिविए तुम्हीं अलफा करूं ग्या आणि माग जे उत्तर तुम्हीं काणना राथ ते अलफा जेला ते नाव जे आये ते आपन आपले सोई सड़ी ठेवलेले बिटा डेवा ग्यामा मना एक अधा तेला फाय मनेल तेला लूचुम्हाल वेगढ़ा हात तुम्हाल वेजला करूं आपनत लालफा अलफा मटला थिटा मटले करान तुम्हाचा सां यह पादला करूं प्यादलो ग्न्हात वह जोॉट वाभ आ गाम MV तोस हां एंगल अश्नेरे थीटा तरह अब रम्हों है जव है अपने जवा राइट अंगल ट्रेयंगल कंसिडर कर ना रहोत अबभाले इथला एंगल का क्स नरे हाँ थीटा अश्नरे साइन कॉस्ट ट्रेग्रमेटर्य आपन शेकल है तो त्यास आपला आपर यह डिगानी कराइचे तर बोल्या है अब लामाइद इतला जो हैपोटेंस उप्ला जो करन आतो काये ओसी है तो असी स्क्वेर इस इकल्डू प्लस डीसी स्क्वेर आता बगत अडिशन वह गाराव लाग लगी थे तर इते ओड प्लस एडि है और ते पनली उन्टाप यह सो ते उड़ास एक्चेंज करतो इसी क edi bracket square plus dc square okay अथा मी काया करणा रहे बगा हाँ a plus b bracket square जा एक फॉर्मिला आकड़ी आ रहे तो है ऐसाए सुग़ा है जोल एक दॉबी दावीला शिकल है तो मी तुम चगड़ा है थे सकल रहा है तो श्रूमiza प्लस ब्राकेट स्क्वेर जो होता तो तसाज सो यहाला आपन नमबर देवुटागे यहाला इक्वेशन नमबर 1 आणि खिन अप्ताजो दुसरा जो राइट अगल ट्रेंगल आपलगट शिल्लग होता ना जला आपन काया मनतो तो ADC तो यहाला अच्वा मदे काया हो ते संगतो तुमाला आणि मग आपने एक फाइनल इक्वेशन तैयार करतो होई बगा तो इन राइट अंगल ट्रेंगल ADC यूजिंग पाइटागोर सिरम काय लितो बगा तुमाला पन माहिते हैं मी काय लेना रहे दे AD square plus DC square is equal to AC square ओके अधा तुम्हाला काय लेले वरे नेमी का सलीला असता तुम्हीं AC square is equal to AD square plus DC square मी असका लेल यह सांगतो तुम्हाला बगा याला मी आधी नंबर देऊंगे तो equation No.2 आणि में काय काय करना रहे भगा इत्थे दा तुम्हưng हमी नीड स्कोर प्लस DC square मे ईयाला तुम्हाला दा 2 स्कोर म्न्हाल्य अ सिर्म होगा माहाला काय करना या दो न ढाक जाओ हमी काय डाकना रहे iac-square substitute करणार है रहे मनुन मेरत काय करणार है तक है यह यह बंबर 2 है तक ही अरक हरो का लिए soft कोरना है मनुन प्रॉम equation में काय लिए 3 somewhat सब्सकरी और और हैiau फ्र इस हिव्सक्राइब हाल मेरते mniej चलिए 10,7 प्लिस अल्याच सो याला आपन नंबर देऊंट अगे एक्वेशन नंबर थ्री आणि आता अजुन थोड़े से शोप करूंते आपन लीना रहोत वाजे काय करना रहोत बगा तरहे एक्वेशन डोकेट ठीवा पाइजे असेल तरह तुम्ही थोड़े सा मागे ऊंद परत वीडियो मदे बगु शक्ता कि काय केले अथा मीत सब्स्ट्रेडिशन पक्त करना रहे आणि सिंप्ली काय काय करना रहे ते बगा उके समझाता यहां कंडीशन मदे ओसी जर भगितला ओके मिया ती समल सांगतों मंजे मग काई प्रवल्लम आप आप अजर तुम्ही ओसी बगितला तरोसी मंजे को आप अगा यह डागराम नुसर आ रहे वरवार है नतरोए मंजे को नाए परतोए मंजे प्रवाचिए एलियु आप लेख तरेडी अप लेला काय माहित नाहीं जातेशा बद्देल आप लेल स्टिटुटुटुशन कर रहे चाहिए था सदेज आपन ट्रिगनॉमेट्र नहीं कि वहाग डीसी मतला तेची लाइंब आपला इक्वेशन मदे दिसेल तीथे आपला काहितरी सब्स्ट्टिशन करावी लागेल जा गोश्टे आपला महीत है त्यचा टम मादे ओके सो एडी आपला काड़ाईचा सेल तो तुम्हाला या उल्लेले जा वहलूस आपला त्या पहले आपन लिऊंद या आपन कसे कराईज त्या आपन या सग्वेशन ला तीन नंबर दिले तर या इक्वेशन मदे आपन ते फुरजी जी एक्वेशन सेथी सब्स्ट्रिट कर जाओ ओके डाइगराम जी आएते पुन्हाइक दा कंटिन्वेशन सटी तीते स्थेवतो और मग अत्ता जे मीतमाला मटलेती पुक्ता इता लिऊंद घिविया ओके डाइगराम मी प्रत्य वेला तीते स्लाइड वर ठिवली है यासा आलते चारवया डाइगराम काड़ाईची नह अगे तर काई हुएल तुमी चारवया डिकने गाडल सरुवा तेला आपन फक्ता प्यालोल अग्राम गेतला ओता जो एक्स्टेंशन वेगराईची काई प्रत्य वेला डाइगराम काड़ाईची नहीं लाक्सा धीवा फक्ता माहिती साथी ओके सो मगाशेज मटला तेविय आप लागड़े पा हे बगा तो एचानतर असी क्यूँ आहे आणि ओ ओ सी किदी आ रहे अपले अगड़े होतो तेज अने मगाशे आपनेचे मटल ते अपले डी काई नहो ता आने महुंद हाँ एडी काई याचा सटी में काई करतो है बगा इन ट्रागल एडी सी क्याला द सागड़तों एडी सी हाँ ट्रांगल मदे हाँ थीटा है आपला तर कॉस मंजेश का है तर कोना चा बाजुचे लगाची क्यूआ एड्जेसेंट साइड बरोरे और डिवाड़ेड बाई हाइपोटेनस क्यूआ करण त्याचा मोड़े लगाची बाजुए पुरान साहिन इकड़े लिगेला आता बगाची तुम्हाल माहिती है तर माहिति है बरोरे सो एसी जी वैल्युक्या एक क्यूआ अश्णरे ती आपन सब्स्ट्थूट करना रहा और अणी कॉस्ट थीटा अपनलेवाची अचिना रहा है कि फीफ थीटा इस दा अंगल बेट्वेक्ट आपन वग सिकलो दूसरा सेशन मदे आपन काई बगितलोग तीथे आपन फड़ लाग ऐंट वाजब की गुणाकार भागार यह सगुला भगितलोगा आपने एक स्पेशल सेशन घेना रोग कुटले तरेकर रग्वारी हमांते घ्यू जी जाचा अंगलुजा थाटान कसा भा तो तेबल बदल जर्वाइश थे थे थर्टी एशनारे 45 60 90 के जिरो हे पाच एंगल अस्ताती थे तर बाकी जम्जा असेल सम्झा एका ताथ एंगल है 35 डिग्री 40 मिनेट्स तो तो त्याचा मा को साइन कसा बागाएश थे वगेर ते सगल जे डिसकेशन है ते आपन नंतरीका सेशन मरें कराना रहोत तुर्तास अत्ता तुम्चा हे लक्षा दला सेल के आपलेल थिट्टा पन आपलेगड़ा है आणि एसी पना है मंजा आपने एडी काड़ू शकतो ओके प्रता आरकिन सोड़ा सो प्रेकरना सड़ी एसी मंजे का है आपले भाशे बगुन गया एक दा एसी एसी मंजे कोणा है क्यू आहे तो आपन काई लिव शकतो एडी इस इक्वल डू क्यू कॉस थिटा आणि यहला आपन पुरुचा नंबर देएक्वेशन जा एक्वेशन नंबर फाइव आता मगास्ता जे एक्वेशन होता ना ट्याच्छा मदलीजी सिच्वेशन होती यह एक्वेशन नंबर पाच्छ आणि है एक्वेशन नंबर चार तो हीजी दूनी एक्वेशन है चार आणि पाच्छ या सगया जर्ग वैल्यू आपन्ट्या मगास्ता एक्वेशन नंबर टीन मदेड अगला पुन्हाग दा पाईजय सेल तर मागे जाओं चेक कराते एक् का मिलरेल अपलता तर हे बगा आर स्क्वेशन एक्वेशन चेक क्यू कु कॉस्टीटव पर नृट क्यू कुस्टा पर तका फेक्वेशन तर प्लिक्वेशन नृट क्यू क पर शतलत गीक्वेशन नंबर टाकम ज़तो ayat किला आपन क्यों कॉस्तिट है या सगड़ा वैल्यू भक्त आपने एक्वेशन नंबर थ्री मदे सब्स्टिटुट केले आणि तेचान अंतर आपन काई केले तर सिंप्ली सब्स्टिटुटिशन करून थोड़ासा आणकिन सोप करून सांगितले की कशाप पद्धतिने आपन एक स्टेप पूरेजाब लागेल आपन काई करतो है तर रिजल्टन करतो है सब्स्टिटुट या फॉर्मिला नहीं क्या है तर् आर स्क्वेशन मिया ले जर आपने अर काड़ाए जो अन्युक्त रिए तरिया स्क्वेयर रूट लागेलितल मत तर्या पूर्ण ये शापव प्लस Q स्कुयार प्लस 2P Q कॉस्थ डान या एक्वेशन ला नंबर देवंटोगे एक्वेशन नंबर पुर्चा 6 एकदा चेक करा चुकला जल दर नंबर पुडे मागे जाला जल तर बगा वेद इस एक्वेशन गिवस दा मैगनिट्यूड आफ रिजल्टन्ट भेक्टर तर आज जीत स्थम्बूया आणे याच नंतर याच अर्टिकल्चा जो पुर्चा भाड़े डिरेक्शन तो आपन बगनारोद पुर्चा सेशन मधे